प्रश्न पाँच, मान ज्ञात करें। प्रश्न पाँच का पहला, छः दशमलव तीन भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन, छः दशमलव तीन भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन। तो मान ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम जिससे भाग देना है उसमें से दशमलव हटाएंगे तभी भाग दे पाएंगे, ठीक है। तो शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन में से दशमलव हटाना है पहले। तो दशमलव हटाने के लिए हम सबसे पहले लिख लेंगे छः दशमलव तीन बटा शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन, छः दशमलव तीन बटा शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन, इस तरह लिख लेंगे। अब हम इसको लिख सकते हैं तिरसठ बटा तिरसठ। तो दशमलव हटाने के लिए दशमलव हटा देंगे और शून्य भी हटा देंगे यहाँ पे से, तो तिरसठ बटा तिरसठ हो गया। अब यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है तो यहाँ पे एक एक पे एक शून्य देंगे, ठीक है। दशमलव के बाद एक अंक है यहाँ पे अंश में, तो हर में क्या करेंगे, एक पे एक शून्य देंगे और गुना कर देंगे। उसी तरह यहाँ पे दशमलव के बाद चार अंक है, एक दो तीन चार, तो ये हर में है, तो अंश में क्या करेंगे, एक पे चार शून्य देंगे और गुना कर देंगे, ठीक है। तो दशमलव हट गया है। अब देखिए एक शून्य से एक शून्य कट गया, क्या बचा यहाँ पे, बच गया तिरसठ हजार बटा तिरसठ। देखिए तिरसठ गुना एक हज़ार क्या होगा, तिरसठ हज़ार और बटा में तिरसठ है, तो अब तिरसठ हज़ार को तिरसठ से भाग दे देंगे, यहाँ पे तिरसठ से तिरसठ हज़ार को भाग दे देंगे। तो देखिए दशमलव हट गया है यहाँ पे, जिससे भाग देना है उसमें से, तो अब हम भाग दे सकते हैं। तो तिरसठ से किसको भाग दे देंगे, तिरसठ हज़ार को, तो एक बार में लग जाएगा तिरसठ गुना एक तिरसठ, ठीक है। अब देखिए कितना शून्य है यहाँ पे, तीन शून्य है, तो तीन शून्य के बदले यहाँ पे तीन शून्य लग जाएगा और यहाँ पे भी तीन शून्य आ जाएगा।
तो तिरसठ में से तिरसठ घटाएंगे तो शून्य आ जाएगा, और यहाँ पे क्या बचा, तीन शून्य, तो यहाँ पे तीन शून्य दे देंगे, यानी कितना आ गया इसका उत्तर, एक हज़ार। तो छः दशमलव तीन को शून्य दशमलव शून्य शून्य छः तीन से भाग देंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार आएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा एक हज़ार। दूसरा, तीन दशमलव तीन नौ दो भागा एक दशमलव छः, तो एक दशमलव छः से इसको भाग देना है, तो एक दशमलव छः में से दशमलव हटा देंगे तभी भाग दे पाएंगे यहाँ पे। तो दशमलव हटाएंगे इसमें से, जिसमें से जिससे भाग देना है, तो इसको हम लिख लेंगे तीन दशमलव तीन नौ दो बटा एक दशमलव छः। इस तरह हम लिख सकते हैं बटा में, भागा में है तो इस तरह हम बटा में लिख सकते हैं। अब दशमलव हटा लेते हैं तो तीन हज़ार तीन सौ बानवे बटा सोलह इस तरह लिख लेंगे। तो दशमलव हटाए हैं तो क्या करना होगा यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे हर में क्या है, दशमलव के बाद एक अंक है, तो अंश में क्या करेंगे, एक पे एक शून्य देकर गुना कर देंगे। उसी तरह यहाँ पे अंश में दशमलव के बाद तीन अंक है, एक दो तीन, तीन अंक है दशमलव के बाद, तो यहाँ पे हर में क्या करेंगे, एक पे तीन शून्य दे करके गुना कर देंगे। ठीक है, तो दशमलव हट गया है, तो दशमलव हटाएंगे तो इस तरह लिख लेंगे। अब एक शून्य से एक शून्य कट गया, तो यहाँ पे अब तीन हज़ार तीन सौ बानवे को सौ से भाग देंगे। ठीक है, तो हो जाएगा तैंतीस दशमलव नौ दो बटा सोलह। देखिए तीन हज़ार तीन सौ बानवे को किससे भाग देंगे, सौ से, तो एक पे दो शून्य है, यानी दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो नौ के पहले दशमलव दे देंगे। तीन हज़ार तीन सौ बानवे को सौ से भाग दिए हैं तो हो जाएगा तैंतीस दशमलव नौ दो, यानी एक पे दो शून्य है तो दशमलव के बाद दो अंक होना चाहिए, तो यहाँ पे हम दशमलव लगा देंगे। तो तैंतीस दशमलव नौ दो को सोलह से अब भाग देंगे यहाँ पे।
सोलह दूना बत्तीस, ठीक है, सोलह दूना बत्तीस लगाएंगे, तीन में से दो घटाएंगे तो एक आ जाएगा, तीन में से ती-, तीन घटाएंगे तो शून्य। अब, अब देखिए दशमलव है यहाँ पे, तो यहाँ पे दशमलव दे देंगे। अब नौ को उतार लेंगे यहाँ पे, तो एक बार में लगेगा, सोलह गुना एक सोलह, नौ में से छः घटाने पे तीन आएगा और एक में से एक गया शून्य। अब दो को उतार लेते हैं तो सोलह दूना बत्तीस, तो इसका उत्तर आ जाएगा दो दशमलव एक दो। ठीक है, इसका उत्तर क्या आएगा, दो दशमलव एक दो। तीसरा, तीन दशमलव तीन आठ एक भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य एक चार सात। तो तीन दशमलव तीन आठ एक को किससे भाग देना है, शून्य दशमलव शून्य शून्य एक चार सात से। तो इसको हम सबसे पहले इस तरह लिख लेंगे, तीन दशमलव तीन आठ एक बटा शून्य दशमलव शून्य शून्य एक चार सात, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, भागा में है तो। अब दशमलव हटाएंगे तो हो जाएगा तीन हज़ार तीन सौ इक्यासी बटा एक सौ सैंतालीस। तो दशमलव हटाए हैं तो क्या करना होगा यहाँ पे, देखिए दशमलव के बाद यहाँ पे कितना अंक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक है दशमलव के बाद हर में। तो अंश में क्या करेंगे, यहाँ पे एक पे पाँच शून्य देंगे दशमलव हटाने के बाद। अब यहाँ पे अंश में क्या है, दशमलव के बाद तीन अंक है, तो यहाँ पे हर में क्या करेंगे, एक पे तीन शून्य देकर गुना करेंगे। इस तरह लिख लेंगे दशमलव हटा करके। अब एक दो तीन, तीन, तीन शून्य से तीन शून्य को काट देंगे। ठीक है, तीन शून्य से तीन शून्य कट गया।
अब गुना कर लेते हैं तीन हज़ार तीन सौ इक्यासी और सौ को गुना कर लेंगे तो हो जाएगा तीन लाख अड़तीस हज़ार एक सौ। ठीक है, तीन हज़ार तीन सौ इक्यासी को सौ से गुना कर लिए और बटा में क्या है, एक सौ सैंतालीस है। अब देखिए दशमलव हट गया है, जिससे भाग देना है उसमें से अब भाग हम दे सकते हैं। तो एक सौ सैंतालीस से तीन लाख अड़तीस हज़ार एक सौ को भाग देंगे तो एक सौ सैंतालीस से सबसे पहले हम दो बार में लगा देते हैं, तो एक सौ सैंतालीस गुना दो करेंगे तो आ जाएगा दो सौ चौरानवे। ठीक है, एक सौ सैंतालीस गुना दो करने पे कितना आ जाएगा, दो सौ चौरानवे। अगर एक सौ सैंतालीस को तीन से गुना करेंगे तो तीन सौ अड़तीस से ज़्यादा आ जाएगा, तो नहीं लगेगा, इसलिए दो से लगाएंगे। घटा देते हैं, आठ में से चार गया चार, तेरह में से नौ गया चार, एक में से, ये दो में से दो गया शून्य। अब एक उतारेंगे यहाँ पे, तो एक सौ सैंतालीस को अगर तीन से हम गुना कर लेते हैं तो आ जाएगा चार सौ इकतालीस। ठीक है, एक सौ सैंतालीस गुना तीन आ जाएगा चार सौ इकतालीस, घटाने पे क्या आ जाएगा, शून्य। अब यहाँ देखिए दो शून्य बच गया, तो दो शून्य यहाँ पे बच गया है, तो यहाँ पे दो शून्य आ जाएगा और यहाँ भी दो शून्य आ जाएगा। तो दो शून्य के बदले दो शून्य यहाँ पे उतार देंगे और ये दो शून्य के बदले यहाँ भी दो शून्य लिख लेंगे, तो हो जाएगा दो हज़ार तीन सौ इसका उत्तर। तो भाग देने पे कितना आ जाएगा, दो हज़ार तीन सौ। चौथा प्रश्न, एक दशमलव नौ दो चार आठ भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ। तो एक दशमलव नौ दो चार आठ को किससे भाग देना है, शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ से।
तो हम सबसे पहले इसको लिख लेंगे एक दशमलव नौ दो चार आठ बटा शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, भागा में है तो बटा में इस तरह लिख लेंगे। अब दशमलव हटा लेते हैं तो हो जाएगा उन्नीस हज़ार दो सौ अड़तालीस बटा आठ। दशमलव हटा लिए और शून्य भी हटा लिए पहले जो लगा हुआ है। तो दशमलव हटाने के बाद क्या करना होगा, देखिए दशमलव के बाद कितना अंक है यहाँ पे, हर में दशमलव के बाद तीन अंक है, तो अंश में क्या करेंगे, एक पे तीन शून्य दे करके गुना कर देंगे अंश में। उसी तरह यहाँ पे अंश में क्या है, दशमलव के बाद चार अंक है, एक दो तीन चार, तो हर में क्या करेंगे, चार शून्य दे करके गुना कर देंगे। अब काट लेंगे, एक दो तीन, तीन शून्य से तीन शून्य कट गया, क्या बचा यहाँ पे, दस बच गया सिर्फ। अब उन्नीस हज़ार दो सौ अड़तालीस को अब उन्नीस हज़ार दो सौ अड़तालीस को दस से भाग देंगे तो हो जाएगा एक हज़ार नौ सौ चौबीस दशमलव आठ बटा आठ। तो यहाँ पे क्या किए हैं, उन्नीस हज़ार दो सौ अड़तालीस को दस से भाग देंगे। देखिए दस बचा है यहाँ पे, एक पे एक शून्य है, यानी दशमलव के बाद एक अंक दे, दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए। दस से भाग देने पे क्या हो जाएगा, दशमलव के बाद एक अंक, यानी दशमलव जो है आठ के पहले लग जाएगा, एक अंक पहले बाईं ओर से। तो दशमलव बाईं ओर खिसक जाएगा एक अंक, ठीक है। एक पे एक शून्य से भाग दे रहे हैं यानी दस से भाग दे रहे हैं, तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, यानी आठ के पहले दशमलव लग जाएगा। अब इसको आठ से हम भाग देंगे तो आठ से एक हज़ार नौ सौ चौबीस दशमलव आठ को भाग देंगे तो आठ दूना सोलह, घटाने पे तीन आएगा, फिर दो को उतारेंगे यहाँ पे, तो आठ चौक बत्तीस, बत्तीस में से बत्तीस घटाने पे क्या आ जाएगा, शून्य। अब चार को उतारेंगे ऊपर से, तो चार आठ से नहीं लगेगा, ठीक है, चार है जो आठ से नहीं लगेगा तो उसके बदले एक शून्य देंगे। अब आठ उतारेंगे तो आठ के पहले क्या है, दशमलव है, तो यहाँ पे दशमलव दे देंगे। अब आठ उतारेंगे तो आठ छक अड़तालीस, अड़तालीस में से अड़तालीस घटाएंगे तो शून्य आ जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया दो सौ चालीस दशमलव छः, दो सौ चालीस दशमलव छः। प्रश्न पाँच का पांचवा, शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच चार शून्य पाँच भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य सात पाँच। तो इसको भाग देना है, तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच चार शून्य पाँच बटा शून्य दशमलव शून्य शून्य सात पाँच। इस तरह हम इसको लिख सकते हैं बटा बटा में। अब दशमलव हटाएंगे तो हो जाएगा चौवन सौ पाँच हज़ार चार सौ पाँच बटा पचहत्तर। अब दशमलव हटाए हैं इसलिए यहाँ पे कितना है, दशमलव के बाद चार अंक है, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे हम एक पे चार शून्य देंगे। यहाँ पे हर में दशमलव के बाद चार अंक है तो यहाँ पे अंश में एक पे चार शून्य दे करके गुना कर देंगे। अब यहाँ देखिए अंश में क्या है, दशमलव के बाद एक दो तीन चार पाँच छः सात शून्य है, तो यहाँ पे हर में क्या करेंगे, एक पे सात शून्य देंगे।
ठीक है, इस तरह लिख लेंगे दशमलव हटा करके।
अब एक दो तीन चार, चार शून्य को काट देंगे, एक दो तीन चार,
चार शून्य से कितना बच गया यहाँ पे, एक हज़ार बच गया। ठीक है, तो पाँच हज़ार चार सौ पाँच को एक हज़ार से भाग देंगे। ठीक है, पाँच हज़ार चार सौ पाँच को क्या करेंगे, एक हज़ार से भाग दे देते हैं,
तो आ जाएगा पाँच दशमलव चार शून्य पाँच बटा पचहत्तर।
ठीक है, पाँच दशमलव चार शून्य पाँच बटा पचहत्तर। देखिए एक पे तीन शून्य है, तो जब पाँच हज़ार चार सौ पाँच को एक हज़ार से भाग देंगे तो यहाँ पे कितना है, एक पे तीन शून्य है, यानी दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए, तो चार के पहले दशमलव लगा देंगे। ठीक है, तो दशमलव के बाद तीन अंक हो गया क्योंकि एक पे तीन शून्य से भाग देना है। अब पचहत्तर से
पाँच दशमलव चार शून्य पाँच को भाग दे देते हैं।
अब देखिए पाँच तो लगेगा नहीं पचहत्तर से, ठीक है, और उसके बाद दशमलव है तो दशमलव देंगे, और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। चौवन, चौवन भी नहीं लगेगा दस, ये पचहत्तर से, तो उसके बदले भी एक शून्य देंगे। अब पाँच सौ चालीस लगेगा पचहत्तर से, ठीक है, सात बार में, तो पचहत्तर सते पाँच सौ पच्चीस, तो यहाँ पे हम पाँच सौ पच्चीस लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पहले दशमलव देंगे क्योंकि पाँच नहीं लगेगा और पाँच के बाद दशमलव है, इसलिए दशमलव दे दिए। दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। अब चार यानी चौवन, चौवन पचहत्तर से नहीं लगेगा तो उसके बदले भी एक शून्य देंगे यहाँ पे, फिर पाँच सौ चालीस को लगा देंगे सात बार में, पचहत्तर सते होता है पाँच सौ पच्चीस, तो लग जाएगा आठ, पचहत्तर गुना आठ करेंगे तो पाँच सौ चालीस से ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए सात बार में लगाएंगे। तो दस में से पाँच गया पाँच,
तीन में से दो गया एक,
पंद्रह आ गया घटाने पे। अब यहाँ से पाँच को उतारेंगे तो एक सौ पचपन हो गया। ठीक है, अब दो बार में लगा देंगे, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, घटाने पे पाँच आ जाएगा। अब देखिए पाँच तो पचहत्तर से नहीं लगेगा, तो दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य हम दे सकते हैं, दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य दे सकते हैं, लेकिन पचास भी पचहत्तर से नहीं लगेगा तो एक और शून्य देंगे। तो जब एक और शून्य दिए हैं तो यहाँ भी एक शून्य देंगे, पाँच सौ लग जाएगा कितना बार में, छः बार में। तो पचहत्तर छक होता है चार सौ पचास, घटाएंगे इसको तो आ जाएगा पचास, फिर पचास से नहीं लगेगा पचहत्तर से तो एक शून्य देंगे तो छः बार में लगेगा चार सौ पचास, फिर घटाने पे आ जाएगा पचास। तो देखिए इसी तरह बढ़ता जाएगा, फिर पाँच सौ होगा, फिर साढ़े चार सौ, फिर छः बार में लगाएंगे साढ़े चार सौ से, इसी तरह ये चलता जाएगा। तो ये छः छः बढ़ता जाएगा यहाँ पे। तो इसका उत्तर हम सीधा सीधी लिख लेंगे। अगर हम यहाँ पे एक और शून्य दिए फिर छः बार में लगेगा, देखिए छः छः बढ़ता जा रहा है और यहाँ पे चार सौ पचास हो जाएगा, फिर घटाएंगे तो पचास आएगा, फिर एक शून्य देंगे तो पाँच सौ हो जाएगा। तो ये क्रम है, ये चलता जाएगा इसी तरह से। तो इसका उत्तर हम लिख लेंगे
यहाँ पे बराबर करके,
नहीं तो तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच चार शून्य पाँच भागा शून्य दशमलव शून्य शून्य सात पाँच बराबर हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य सात दो शून्य छः छः सात। ठीक है, इस तरह हम लगभग में इसका उत्तर देंगे। तो इसका लगभग में उत्तर क्या आ जाएगा, शून्य दशमलव शून्य सात दो शून्य छः छः सात। तो देखिए यहाँ पे क्या है, छः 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 इसी तरह से बढ़ता जाएगा यहाँ पे। तो बस दो छः के बाद इसको सात कर देंगे, तीसरा छः जो है उसको सात कर देंगे, एक बढ़ा देंगे, लगभग में इसका उत्तर हो जाएगा शून्य दशमलव शून्य सात दो शून्य छः छः सात। तो इस तरह इसको हल करेंगे।